हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग अच्छे होंगे। आज जो है हम इंग्लिश का ग्रामर का पहला टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं। हम सबसे बेसिक चीज़ों से चलेंगे और कॉम्प्लेक्स चीज़ों के ऊपर जाएंगे, ठीक है बच्चों। आज हम Basic Grammar शुरू करने जा रहे हैं, इंग्लिश की Basic Grammar। ओके, हमारा Basic Grammar का मतलब है बिल्कुल छोटे लेवल से, जीरो लेवल से हम क्या करेंगे, अप स्ट्रीम जाएंगे, ठीक है बच्चों। हम शुरू करते हैं इंग्लिश से। इंग्लिश में हम सबसे पहले हम देखते हैं लेटर्स होते हैं। इंग्लिश में टोटल लेटर्स कितने होते हैं? 26 लेटर्स होते हैं, जिनको हम ए बी सी बोलते हैं। ए बी सी डी ऐसे कितने होते हैं वो 26 होते हैं। और 26 में से आउट ऑफ 26 ए आई ओ यू ई 5 वोवल्स होते हैं, जिन्हें हिंदी में स्वर बोला जाता है और इंग्लिश में बोला जाता है वोवल्स। ओके, 5 जो होते हैं ये ए आई ओ यू ई, ये 5 वोवल्स होते हैं जिनको हिंदी में स्वर बोला जाता है। ए आ ई उ ई ए आई ओ औ अंग अ, ये सब क्या होते हैं, वोवल स्वर होते हैं हिंदी में। और बाकी जो बच गए 21, उनको हम क्या बोलते हैं, कॉन्सोनेंट बोलते हैं, ठीक है बच्चों। इतनी बात समझ आ गई। आज हम इंग्लिश में, जैसे हम हिंदी में लिखते हैं ना, जैसे मान लीजिए कि हिंदी में हमने लिखा है यह, इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं दिस। तो इसको कैसे पढ़ते हैं उसकी प्रोनाउंसिएशन के बारे में आज पढ़ेंगे, ठीक है बच्चों। जैसे हम शुरू करते हैं पहले लेटर से, जिसको हम बोलते हैं ए। बच्चों देखो, ए के दो मीनिंग निकलते हैं। पहला मीनिंग है ए, ए अनार वाला जो होता है, इसका भी ये भी मीनिंग निकलता है ए का, और आ ये भी मीनिंग निकलता है। इतनी बात समझ आ गई बच्चों। जैसे मैंने कहा एक्सेप्ट, किसी चीज को स्वीकार करना, accept, accept, A double C है, ठीक है बच्चों। एक्सेप्ट, एक्सेप्ट मतलब क्या है, देखो ए, एक्सेप्ट, मैं बोला एक्सेप्ट, एक्सेप्ट यही बोल रहा हूँ ना मैं। तो देखो समझो इस चीज़ को, देखो मैं आवाज़ किसकी आ रही है ऐसे, एक्सेप्ट का। अब आधार, आधार लिखना है, आधार, हम ये लिखते हैं A D H A R, यहाँ हम लिख देते हैं डबल ए, ठीक है। दोनों का मीनिंग एक ही होता है। देखो ए और आ, बात एक ही है, आधार, समझ आ गई। ये होता है एक ही प्रोनाउंसिएशन। कई जगह पे आपको डबल ए भी मिला होगा, डबल ए का मतलब भी आ होता है और ए का मतलब भी आ या ए होता है। अकॉर्डिंग टू सेंटेंस हम एक ही प्रोनाउंसिएशन को याद करेंगे। उसके बाद देखिए बच्चों, दूसरा जो होता है बी, दूसरा जो लेटर होता है उसको हम क्या ये किस से याद रखते हैं, बी से। बी, बी के भी दो आगे फर्दर टाइप्स हैं। देखो अगर बी अकेला है, बी के साथ ए आ रहा है तो वो बोला जाता है बै। अगर बी के साथ एच आ रहा है तो वो बोला जाता है भै, भालू वाला। इतनी बात समझ आ गई। देखो अगर बी ए है तो वो बै बोला जाएगा, अगर बी एच है तो उसको बोला जाएगा भै, भालू वाला। समझ आ गई। जैसे बी ए टी, देखो बै, ए का ए और टी का ट, बैट बोलते हैं ना बैट, लेकिन इसको लिखते कैसे हैं, ऐसे बैट। समझ आ गई, क्योंकि इसका ए और ये वाला है दोनों मिलके आई बना देते हैं तो बैट। समझ आ गई। उसके बाद देखिए जैसे हम ball, B A double L, हम बोलते हैं इसको बाल या बॉल। समझ आ गई इतनी बात। नेक्स्ट देखियो बी एच, भै, भालू वाला। छोटे होते कार्टून देखे हैं, हम बोलते हैं भीम, छोटा Bheem, B H double E M, Bheem. देखो अब ये भीम नहीं आ रहा, देखो बै नहीं आ रहा, ये भै भालू वाला आ रहा है, भीम, भै डबल ई का ई और एम का मैं, भीम। समझ आ गई? इतनी बात समझ आ गई तो आगे चले। देख लो बच्चों अगर कोई दिक्कत है तो। हाँ जी, नेक्स्ट देखिए ए बी सी में नेक्स्ट क्या आता है, हमने ए पढ़ लिया, बी पढ़ लिया, फिर हम पढ़ेंगे सी, फिर पढ़ेंगे डी, फिर E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V W X और वाई एंड जेड। हमने पहला जो लेटर है वो पढ़ लिया है, दूसरा भी पढ़ लिया है, अब बारी है सी की। देखो सी के काफ़ी मीनिंग्स होते हैं, जैसे अगर सी के साथ आपको ए मिल जाए तो हम इसको पढ़ते हैं कै, कबूतर वाला। अगर सी के साथ ई मिल जाए तो उसको हम पढ़ते हैं सै, सेब वाला। समझ आ गई बच्चों? आगे देखिए, अगर सी के साथ एच मिल जाए तो हम पढ़ते हैं इसको च। क्या पढ़ते हैं? च। अगर सी के साथ डबल एच मिल जाए तो इसका मीनिंग होता है छ, छतरी वाला। ठीक है, बिल्कुल आसान आसान सिंपल लैंग्वेज वाले याद रखो। C A T, C A T क्या बोला जाता है इसको? कैट। बात समझा गई? Cat, C A T cat. अब ये है, इसका कोई एग्जांपल बताइए। बाइक पे चढ़े हो कभी? स्कूटी, कार सभी चढ़ते हैं ना, तो उनके अंदर टायर होते हैं, सुना है? सीएट, सी ए टी, देखो सीएट, सीएट के टायर आते हैं, सीएट टायर्स, हम ऐसे पढ़ा था, लिखा था सीएट टायर्स। देखो इसका अब यहाँ पे क्या अर्थ है? सी ए टी कैट, ऐसा बोल रहा था ना कैट। यहाँ पे हम क्या बोल रहे थे? सी एट, सी एट, यही बोल रहे हैं ना। देखो ए का ए आ गया, सी ई स, और ई का ई, तो सी ए टी का ट, ठीक है, तो सी एट, समझ आ गई? ऐसे ही हमने सारे इनको याद रखना है। आगे देखो, घर में सबके चेयर होती है ना, चेयर कैसे बोलते हैं उसको, लिखते कैसे हैं? सी एच ए आई और आर। देखो सी एच का क्या आ रहा है? च, और ए आई का ए, चे, आई का य और र, चेयर, चेयर, समझ आ गई ना? देखो यहाँ पे आ किस मीनिंग क्या आ रहा है? सी एच का च आ रहा है, बात समझ आ गई? उसके बाद देखिए C double H, C double H I N A, क्या बन गया? सी एच छ, और आई का ई, एन का न और ए का आ, क्या बन गया? छिन्ना। ठीक है, बात समझ आ गई इतनी? नेक्स्ट टॉपिक देखिए, अब इसके सारे हो गए ना सी के, चार के चार भाग हो गए, तो हमारा सी कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट टॉपिक देखिए, अब हम इसके बाद क्या करेंगे? डी, डे, डे के भी आगे फर्दर टाइप्स हैं, वो हम अभी स्टडी करते हैं। देखिए डी, डी को हम, अगर डी के साथ आपको ए मिल जाए तो इसका मतलब होता है डै, डमरू वाला। अगर आपको डी के साथ एच मिल जाए और उसके बाद जो भी आपको उससे कोई मतलब नहीं है, डी के बाद देखो वर्ड क्या आ रहा है, अगर एच मिल रहा है तो वो होगा डै, सॉरी ढ ढक्कन वाला, ठीक है। ये डै डमरू वाला आएगा और ये डे डै ढक्कन वाला आएगा। अब देखो हम लिखते हैं date, D A T E, date, तारीख बोलते हैं जिसको हिंदी में। तो देखो डे डेट। अब इसका गोल बताओ, बिल्कुल आसान एग्जाम्पल, क्या बोलेंगे इसको? हाँ जी सही बात है, ढोल। ये वाला ढोल लगाओ ना, ढोल, ठीक है। नहीं है क्योंकि ये डै डमरू वाला था, यहाँ पे क्या आएगा, ढ आएगा, क्योंकि डी के बाद क्या आ रहा है, एच आ रहा है। तो इसका मतलब क्या होगा, अगर डी के साथ ए होता तो हम डै लगाते, ये वाला डोल लगाते, लेकिन डी के साथ क्या आ रहा है, एच आ रहा है, तो इसका मतलब क्या आएगा, ढ, ढोल वाला। ओ के साथ, ओ का मतलब ओ, एल का मतलब ल, ढोल। समझ आ गई? नेक्स्ट देखिए, यहां तक आपको बात समझ आ गई हो तो ई, ई को एक बार छोड़ दीजिए क्योंकि ये क्या आ गया है, वोवल्स आ गए हैं। वोवल्स हम लास्ट में करेंगे क्योंकि इनके बहुत सारे मीनिंग निकलेंगे, अलग-अलग टाइप के निकलेंगे। वैसे आपको बताता हूँ, ई का मतलब ए होता है, ए एडी वाला होता है जो, वो होता है, ठीक है। बस इतना ही याद रखना है और इससे ज़्यादा नहीं याद रखना क्योंकि आगे हम आपको बता देंगे। अगर चलो बता ही देते हैं, अगर ई अकेला आ जाए, अकेला ई है तो इसका मतलब है ए, एडी वाला। अगर डबल ई आ जाए तो इसका मतलब है बड़ी ई की मात्रा, ठीक है बच्चों। अगर ई ए आ रहा है तो इसका मतलब भी क्या है, बड़े ई की मात्रा। अगर ए ई आ रहा है तो इसका मतलब है डबल आई की मात्रा। ऐसे इतनी बात समझ आ गई? ये आपको याद करने पड़ेंगे तभी आपका ये हो पाएगा, अदरवाइज आप नहीं कर पाओगे, ठीक है बच्चों। अच्छा जी, इसके बाद देखिए हमारा डी भी हो गया है, ई भी हो गया है। बच्चों देखो आज हम आपको ई तक करवाया, कल हम आपको नेक्स्ट जो है आगे जो है वो प्रोनाउंसिएशन करवा देंगे। अगर आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, कमेंट सेक्शन में अपना जो भी है दिक्कत प्रॉब्लम आ रही है तो आप बता सकते हैं, हम आपकी पूरी सहायता करेंगे। देखो इंग्लिश आप ये मत समझना कि हमें आती नहीं है, जिसको नहीं भी आती ना, जिसको कभी एबीसी भी नहीं बोली, वो इंग्लिश बोलना सीख सकता है। अगर आप हमारी डेली वीडियोस देखोगे तो इंग्लिश कोई बड़ी बात नहीं है, हम बिल्कुल जीरो लेवल से चल रहे हैं। देखो इससे नीचे कुछ नहीं होता। हम एबीसी से स्टार्ट कर रहा आ रहे हैं और आपके जो नाउन होते हैं, प्रोनाउन होते हैं, टेंस, वॉइस, नरेशन वगैरह वगैरह जो भी है सब करवाएंगे। आपके प्रेपोजिशन जो भी है हम उसको सबको आप धीरे धीरे जैसे जैसे हम वीडियोस डालते जाएंगे, आप रोज़ाना इसको कंटिन्यू रखिए, क्योंकि हम अब आपको कंटिन्यूस वीडियो डालते रहेंगे इस चीज़ की, कोई दिक्कत मत मानना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना भाई। आपके लाइक से हमें बहुत ज़्यादा एक हिसाब से हमें बहुत अच्छा लगता है जब आप लाइक करते हो। और हो सके तो अपने जो फ्रेंड्स हैं उस फ्रेंड सर्कल में भी शेयर करो इसको। और जो आपको दिक्कत हो रही है तो आप हमें कमेंट करके बता ही देना कि सर हमें इस चीज़ में दिक्कत आ रही है या ये टॉपिक समझ में नहीं आया, हम दोबारा भी करवा देंगे उस चीज़ को। और जो भाई चैनल पे नए हैं ना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना भाई, क्योंकि आपके सब्सक्राइब से ही तो हम आगे बढ़ पाएंगे। हमें पता लगेगा कि हमारे साथ कितनी जनता जुड़ चुकी है। जनता को जोड़ने के लिए यहीं पे बैठे हैं ना। ओके बच्चों।